इताल्भी आर्किटेक्ट, स्टेफनो बॉयरी एक प्लान के साथ तयार हैं और यह प्लान क्या है यह प्लान है एक सो सत्रा मीटर लंबी बिल्डिंग बनाने का जो की पूरी तरीके से ग्रीनरी से कवर्ड होगी ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए जुल्दी से सब्स्ट्राइब करें कार्डिन लफशब को और प्रेस कर दें बैल आइकन यह जो आंकिटेक्ट है यह लॉसीन स्वीजर लेंड में एक ऐसी बिल्डिंग तयार कर रहे हैं जो की अठारा हजार पेड पौधों से तो यानि की कहने का मतलब यह है यह जो बिल्डिंग है यह आपको ब्री से फुल फ्लाजट रखेगी और आपको पेड लगाने की ज़वरत भी पड़ेगी क्योंकि जो आर्किटेक्ट ने अपना एक प्लान रेडी किया है तो उसमें उन्होंने बताया है कि कम से कम इसमें 100 से जादा पेड होंगे और इसके अंदर 36,000 से जादा इसमें क्रीपर और वाइन लगेंगी और बाकी छोटे-मोटे पौदे होंगे तो थोड़ा सा इमाजिन कीजिए कि एक ऐसी बिल्डिंग जिसमें ग्रीनरी ही ग्रीनरी होगी तो उसमें तेज हवाएं, ठंडी हवाएं प्यूर एयर जिसको हम कह सकते हैं और इसके साथ ही जो भार के खट खट और जो भी आवाज होती हैं वो भी कितनी कम सुनाई देंगी और दूल पिट्टी भी कितनी कम आएगी तो काश ऐसी एक विल्डिंग हमारी इंडिया में बने एक विल्डिंग यो बहुत सारे okay दो एक ऑब डेख लिए तो आप देख लिए यह अप दियों ली यह ऊप करने घाला कि लोग क्या करते हैं कि इन क्या बंस प्राइब कर देदे कि स्पेस ही नी है क्या करना है नेक्स वीडियो मेरा इसी के ऊपर आघा है कि कमास पेस में हम किस तरीके से गार्ड निंग करे तो गार्डन गप्षप के साथ जुड़े रहेगा और बेल आइकन को जरूर प्रैस कर दीजिगा जो यह बिल्डिंग बन रही है यह कम से कम 36 स्टोरी की होगी और इसके अंदर जितने भी पेड़ पौधी लगेंगे उसमें बताया जा रहा है कि सिडार के उबर इस बिल्डि करता है वो भी 24 आर्ट और इससे हमें बहुत सारी चीजे मलती है तो सिडार मतलब इस आर्किटेक ने चूज करके मतलब मैं कोई एक चीज यह समझ नहीं आ रही कि जो सिडार का जो व्रक्षा उसके उपर ही इनोंने नाम रग दिया हूं मतलब आप देख रहे हो कि मतलब कितना अच्छा सोचा एक आपके टेख में तो क्या यह इनफोर्मेशन आपको पता थी अगर नहीं पता थी तो कॉमेंट करके में को भी बताओ और जल्दी से सब्स्राइब को लोगा अप्षब को और बेल ऐकन जबू प्रेस कर देना